नमस्कार जूनियर्स, मेरा नाम है Aditya Sharma और आप देख रहे हैं Commerce Bhaiya. सर मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसका नाम था WORST colleges ऑफ ipu, जिसको आप लोगों ने बहुत प्यार दिया। आज हम लोग उसी का पार्ट टू लेके आए हैं, worst colleges of ipu part two. So इसके अंदर भी मैं आप लोगों के पास दस कॉलेज लेके आया हूँ, देखते हैं कौन कौन से कॉलेजेस हैं। शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी प्रॉफिट और लॉस के। सर इस वीडियो के अंदर मैं आपको दो टाइप से कॉलेजेस बताने वाला हूँ। एक कॉलेज जो कि होंगे, मतलब एक टाइप ऐसी होगी जिसके अंदर कॉलेजेस को बच्चे ही बुरा कहते हैं, बहुत सारी उसमें दिक्कतें हैं, और एक टाइप ऐसी है जिनका ग्रेड डिग्रेड करा गया है, मतलब ip university ने या फिर जो भी इनको ग्रेड्स देते हैं उन्होंने इंस्टीट्यूशंस ने इनका ग्रेड कम कर दिया है। जैसे किसी का ग्रेड ए से सीधा सी कर दिया है, ए प्लस से सी कर दिया है, या फिर मैक्सिमम ग्रेड्स इसमें जो है कॉलेजेस के ग्रेड्स जो है वो सी ही कर दिए गए हैं। तो ऐसा क्या हुआ कि इनके ग्रेड्स को सी कर दिया गया, कौन कौन से कॉलेजेस हैं, सारी लिस्ट आप लोगों को बताता हूँ। शुरू करते हैं नंबर वन कॉलेज से, जो कि है चंद्र प्रभु जैन। तो ये चंद्र प्रभु जैन ए प्लस ग्रेड वाला कॉलेज है। कॉलेज का ग्रेड तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन ये कॉलेज नरेला के अंदर है और इस कॉलेज के जो बच्चे हैं वो इससे काफ़ी ज़्यादा डिससेटिस्फाइड है। मैंने पहले जो वीडियो बनाई थी उस पर भी बच्चे बोल रहे थे कि भैया आपने इस कॉलेज का नाम क्यों नहीं ऐड किया। सर इस कॉलेज का नाम मैं अब ऐड कर रहा हूँ, आप लोगों को बता रहा हूँ। पहले मैंने इसलिए नहीं किया था क्योंकि इसका ग्रेड अच्छा था, बट इसके मेरे को बहुत ही नेगेटिव कमेंट्स रिव्यूज़ मिले हैं। इसके अंदर बहुत कम बच्चे एडमिशन लेते हैं और कुछ ही कोर्सेज हैं इसके अंदर, मतलब जो कोर्सेज हैं उन्हीं की वजह से चल पा रहा है, क्योंकि इसलिए वैरायटी ऑफ कोर्सेज प्रोवाइड करता है, इस वजह से कॉलेज चल पा रहा है। और नरेला के अंदर है तो इस वजह से आउटर साइड पे है, तो इस वजह से ज़्यादा बच्चे इसके अंदर एडमिशन नहीं लेते हैं। सेकंड कॉलेज आप लोग का डी आई ए एस रोहिणी, इसके अंदर सिर्फ तीन कोर्सेज हैं। इसका ग्रेड जो है वो है ए ग्रेड और इसका भी ग्रेड जो है वो कम कर दिया गया है। तो ये कॉलेज इतना ज़्यादा खास नहीं है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। एम बी ए कराता है लेकिन एम बी ए के कॉलेजेस जैसा नहीं है, इसका कोई कैंपस वगैरह नहीं है, ज़्यादा मतलब बड़ा कॉलेज नहीं है। जैसे कि D S P S R, SIMS Rohini college है, तो उसके साथ में चिपका हुआ ये एक छोटा सा कॉलेज है। नेक्स्ट कॉलेज आता है डी डबल टी सी, ये एक बी एड का कॉलेज है जिसका ग्रेड है सी। बी एड के अंदर ही अभी मैं आप लोगों को काफ़ी सारे और कॉलेजेस बताने वाला हूँ जिनके सी ग्रेड हैं, बी ग्रेड हैं, बहुत ही बेकार बेकार कॉलेजेस हैं। सो उनमें से ये एक कॉलेज है। नेक्स्ट कॉलेज आता है आप लोगों का F I M T, Fairfield college इसका नाम है और इसी के अलावा ये कापसहेड़ा में है। इसका ग्रेड तो ठीक है, लेकिन ये कॉलेज के मेरे को बहुत नेगेटिव रिव्यूज़ मिले हैं। इसका जो रास्ता है, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर, कॉलेज कैसा है, कॉलेज भी बहुत ख़राब है और बच्चों ने मतलब जो इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह है उसके बारे में तो बोला ही बोला है। टीचर भी खराब है क्योंकि कापसहेड़ा साइड पे है और दूसरी चीज़ आउटर एरिया में, सो ऑब्वियसली बच्चों को अच्छा नहीं लगता ये कॉलेज। नेक्स्ट कॉलेज है के I R A S. इस कॉलेज के अंदर बी सी ए और बी एड दोनों ही कोर्स होते हैं, बस ये दो ही कोर्स होते हैं। इसका ग्रेड भी सी ग्रेड है, तो ये कॉलेज भी काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव कमेंट्स के साथ आता है, बच्चे इसको अच्छा रिव्यू नहीं देते हैं और इसके अंदर बहुत ही कम बच्चे एडमिशन लेते हैं। नेक्स्ट कॉलेज है जी आई ए एस टी, ये गीता रतन कॉलेज की एक ब्रांच है। इसका ग्रेड है बी और इसके अंदर एक ही कोर्स है बी एड। सो ये कॉलेज भी इतना कुछ खास नहीं है, इसके जो रिव्यूज़ हैं वो ज़्यादा अच्छे नहीं है। सो इसके अंदर भी एडमिशन लेने से पहले आप सोच सकते हैं, इसको पहले एक बार आप विजिट करें और उसके बाद ही एडमिशन लेने की सोचें। नेक्स्ट कॉलेज है आर सी I T, इसके अंदर B C A, M C A और बी एड जैसे तीन कोर्सेज होते हैं। इसका ग्रेड भी सी है और R C I T college भी बहुत ही खास नहीं है, ये भी एवरेज से नीचे ही आता है, मतलब इसके जो रिव्यूज़ मिले मेरे को बहुत ही खराब खराब मिले हैं। इसके अंदर भी ऑब्वियसली ज़्यादा बच्चे एडमिशन नहीं लेते हैं, जबकि इसके अंदर कोर्स बी सी ए भी है और बी सी ए में भी इसके अंदर ज़्यादा एडमिशन नहीं हो पाते और बी एड में भी बच्चे एडमिशन नहीं लेते हैं। अब तीन कॉलेजेस आते हैं हमारे सीधा बी एड वाले। इन तीन कॉलेजेस के अंदर बी एड ही कोर्स है एक, और मैं इन्हीं के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ। सबसे पहला कॉलेज आप लोगों का सेंट लॉरेंस, दूसरा कॉलेज आप लोगों का वी डी I T, तीसरा कॉलेज आप लोगों का एस आर I T E. तो ये तीन कॉलेजेस है जिनके ग्रेड सी ही हैं और इनके अंदर सिर्फ एक कोर्स होता है बी एड, और ये तीनों ही कॉलेजेस काफ़ी खराब है। इनमें से मैं एक में तो विजिट भी कर रखा हूँ मैंने, V D I T V D I T में जब मैं गया था, जब मेरे एक्सटर्नल एग्जाम्स होने वाले थे, सो मैं वहाँ पे गया था पेपर देने के लिए, और भाई मैंने पाँच बार एग्जाम दिया है, मतलब इसके अंदर पाँच दिन मैं गया था। बहुत ही ख़राब इंफ्रास्ट्रक्चर है, बारिश हो गई थी एक दिन तो पूरा पानी भर चुका था पैरों तक, मतलब बहुत ही ख़राब इंफ्रास्ट्रक्चर। और वहाँ पे ना टीचर्स क्या देख रहे हैं, वहाँ पे टीचर्स ऐसे ही खड़े हुए हैं, बच्चों को कोई सुविधा नहीं देते हैं वहाँ पे एग्जाम्स के अंदर, और एग्जाम्स के अंदर इतना बुरा हाल था, तो आप सोच सकते हैं वहाँ पे क्लासेस भी मतलब बहुत ख़राब ख़राब बना रखी है। और वहाँ पे एक तरीके से वो कॉलेज ऐसा खोल रखा है कि एक जैसे घर होता है किसी का, वैसे उन्होंने कॉलेज खोल रखा है। तो ये मैक्सिमम कॉलेजेस ऐसे बी एड के अंदर खोल रखे हैं ip university के। सो ये थे दस कॉलेजेस जो कि worst colleges of IPU part two के अंदर आते हैं। मतलब ये सारे कॉलेजेस ही WORST colleges के अंदर मैं कह सकता हूँ, क्योंकि यार इनके अंदर ना ही अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना ही बच्चों को देने के लिए अच्छी सुविधाएं हैं, ना ही अच्छे स्टाफ हैं, मतलब अच्छा स्टाफ नहीं है इनके पास, टीचर्स नहीं होते मैक्सिमम कॉलेजेस के अंदर। जैसे वी डी I T college मैंने आप लोगों को बताया, उसके अंदर बहुत ही खराब खराब टीचर्स हैं, मुझे लगता नहीं कहीं से वो क्वालिफाइड भी हैं। सो ऐसे ऐसे टीचर्स भी इन कॉलेजेस के अंदर पढ़ाते हैं, तो आप सोच सकते हैं मतलब अच्छे अच्छे टीचर्स को तो ये लोग एडमिशन देते नहीं है, लेकिन बेकार टीचर्स को ये लोग ले लेते हैं। क्यों? कि किस, किसी की अप्रोच होती है, किसी का कुछ होता है, तो उस वजह से मिल जाता है। सो वहाँ पर आप लोगों को ना ही फैसिलिटीज़ मिलती, ना ही टीचर्स मिलते, इसी वजह से ये कॉलेजेस खराब हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ को लाइक करें, शेयर करो, ताकि ज़्यादातर बच्चों तक ये वीडियो पहुँच पाए और उनको भी पता चल पाए भाई WORST colleges ipu के कौन से हैं। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।